पूर्वे में कई व्याख्यान मैंने डिलिवर किये हैं आज के इस व्याख्यान में आप से चर्चा करूंगा स्पर्म स्ट्रक्चर आप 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 स्ट्र सुकानु के अंदर भी हैड होता है टेल होती है और बैक्टियोफेज वाइरस का जब किसी बैक्टिया पर संकर्मन होता है तो बैक्टियोफेज वाइरस की पूंच बाहर रहे जाती है और क्यावल इसका जैंटिक मैटियल जो होता है वो बैक्टिया के अंदर परविश करता ह ठीक इसी तरह सुकानु जब फटलाइस करता है किसी अंडे को तो इसकी पूंच भी बाहर रह जाती है और केवली इसका डियने यानि इसका जो केंद्रक होता है और प्रॉक्सिमल सेंट्यूल होती है वही इसके अंदर परवेश करती है एक टीपीकल स्फर्म की सरचना में मुख्य रुप से तीन भाग होते हैं हैड मीडिल पीस और टैल समसे बहले मैं हैड पे चर्चा करूंगा है हैड में दो मुख्य सरचना ही पाई जाती है एक तो केंद्रक और एक अकरशों यह जैसे इस क्लॉजर फिगर में दिखा है इस सुकाणू का यह नूले कलर में जो दिखा है यह इसका केंद्रक है और यह जो यलो कुलर में दिखाया है यह अकरशों का पार्ट है तो केंद्रक के अंदर दो हेड केंदर दो मुख्य रसना है एक तो केंद्रक और एक अकरशों पहले स्ट्रक्टर इसमें नुकलियस नुकलियस सुक्राणों का अधिकांस भाग घेरता है इट उक्युपाइज मैक्समम पार्ट अब देस्पम सुक्राणों के हैड की जो आकरती होती है वो केंद्र की आकरती पेटे बंड करती है माले केंद्रक गोलाकार है तो हैड भी गोलाकार होगा केंद्रक यदि तरकुरूपी है तो हैड भी तरकुरूपी होगा केंद्रक यदि चमच के स्मान है तो हैड भी चमच के स्मान होगा So shape of head is determined by shape of nucleus केंद्रक दोहरी जिली के द्वारा घीरा रहता है इस केंद्रक जिली का आधारिय भाग जो होता है बहरी जिली का आधारिय भाग वो अपेक्ष्याक्रत मोटा होता है जिसे बैसल प्लेट या बैसल लेमिना के नाम से जाना जाता है कुछ मैमेल्स में बैसल मेंब्रेन जो होती है वो छिद्रित होती है हालांकि सुकानो के केंद्रक जिली है वो पर्फोरेटेट नहीं होती है सुकानो के केंद्रक जिली में केंद्रक छिद्र नहीं होते है लेकिन स्तंधरियों में बैसल पार्ट केंद्र का जो बैसल पार्ट होता है वहाँ पर यह पर्फोरेटेड होती है बाकी जिल्ली के पार्ट में चिद्र नहीं पाई जाते हैं कि इट इस इपरेट फ्रॉम ने फिरंट रीज़न पाई लेमिलर बॉड़ी तो गर्दन और केंद्रक बीच में एक पटाली का किस्वान लेमिला केस्वान एक रचना पाई जिसे लेमिलर बोडी कहते हैं परते केंदरक में एगुनित गुंसुत्रों का एक सैट पाय जाता है जिसको एक जिनॉम भी कह सकते हैं जैसे मनुश्यों केस में दो जिनॉम है एक मैटरनल जिनॉम एक पैटरनल जिनॉम जो है वह 22 22 प्लस वाई के रूप में निरूपित होता है मैटरनल जिनॉम जो होता है वह 22 प्लस एक्स के रूप में होता है तो अलग लग शुकाणू के अंदर अलग लग जिनॉम स्पाई जाते हैं और जिनॉम की बैसिस पे भी शुकाणू दो तरके होता है एक तो 22 प्लस एक्स वाले जिसमें maternal genome है और बाई प्लस वाई वाले जिसके अंदर paternal genome है इससे के अंदर है प्लोइड सेट जो होता है क्रोमोसोम्स का वो अत्यदिक दढ़ता से बंदा हुआ होता है और इसमें छारिये proteins होते है इस्तोब्टॉन इसमें नहीं पायती है क्यों जब शुकान की फोर्मीशन होती है तो हुस्तोरोन का प्रतिस्थापन प्रोटिम इन्प्रोटीन से हो जाता है तो नुकलियस के अंदर केंद्रिक अंपस्थित होती है, आर एन इन पस्थित होता है, तरल जो होता है केरियो प्लाजम वो लगवग अंपस्थित होता है, और हिस्ट्रोन प्रोटीन जो होती है वो प्रोटेमिन प्रोटीन के द्वारा प्रतिस्थापित हो जाती है, इसके कारण DNA जो होता है वो अत्यदिक दर्ड़ता से पैक हो जाता है और एक छोटी सी जगह में क्योंकि केंद्रक की साइज पहले छोटी हो जाती है और इस छोटी जगह में अधिक से अधिक DNA को पैक करना इनका मुख्यों देश्यों होता है इसलिए histamine protein is replaced by protein means proteins due to which DNA material is highly packed in a very small space. second part इसका acrosome acrosome सुकान की plasma जिल्ली और केंद्र के बीच उपस्तित होता है acrosome का आकार और आकर्ति जाते वी सिस्ट होता है acrosome एक इकाई जिल्ली के द्वारा घीरा रहता है acrosome एक परकार का lysosome है क्योंकि इसकी उत्पति इसकी formation गॉल्जी बोडिस के द्वारा होती है और इसमें अनेक परकार के hydrolytic enzymes पाई जाते हैं जो निशेशन के दोरन अंडे की जिल्ली को डिजॉल करता है यह सुकानु के इस चितर में आप देख रहे हो यह जैसे हैड रीजन है इसका यह मीडिल पीस है यह टैल है आप लेकिन अलग लगलग जातियों के एकरोसम पीस में अलग-लग enzymes पाई जाते हैं है इस बात को मैं यो भी कर सकता हो कि सुकांडु की एक्रोसों में जो एंजयम है वो जाती वी सिस्ट होता है इज एंजयम सारी इस्पीसीज स्पैसिफिक कुछ मुख्य एंजयमस है जो की एक्रोसों में पाई जाते हैं, उनमें एसीड फॉस्पेटेज, एसीड हाइटोलेजेज, हाइलियरोनीडेज, एक्रोसोमीन, एक्रोसीन, कॉरोना पैनिटेटिंग एंजाइम्स, बाइंडिन, इसके लाँ और भी एंजाइम्स है, अलग लग जातियों के इस उकणों में अलग लग एंजाइम्स वाई जाते हैं, सभी इंजाइम्स सभी स्पम्स में नहीं मिलेंगे, इसका मेन कारण क्या है कि अलग लग जातियों के अंडों में अलग लग तरह की एग मेंब्रेंस वाई जाती है, और in-ag membranus का chemical composition भी अलग-लग होता है तो उनको digest करने के लिए अलग-लग तरग enzymes चीए जैसे मनुश्यों की case में यह दिए देखें तो उन्डे में सबसे बार cumulus layer होती है उसके नीचे corner radiator होती है उसके नीचे फिर जोन पैलिसिटा होती है इंसेक्ट का एंडी आप देखो तो इसके अंदर chorion आवरन होता है जो काईटीन का बना होता है इस chorion की नीचे प्लाजमा जीली होती है mendic एंडे में जैली आवरन होता है और अलग-लग egg membranus होती है उनका रासाइनिक संक्ठन भी अलग-लग होता है और उनको digest करने के लिए अलग-लग enzymes की आवशकता होती है केंदरक और एक्रोसोंग के बीच में एक छोटा खालिस्थान भी पाई जाता है जिसे perforatorium या sub-acrosomal space या acrosomal corn या axial body के नाम से जाने जाता है इस perforatorium में prophylactin proteins भरा रहता है और prophylactin protein है यह prophylactin protein और G-actin का mixture है तो परिक्षा के अंदर यह perforatorium का question होता है what is perforatorium define perforatorium so perforatorium is the space which is present between acrosom and nucleus and it is filled by prophylactin protein and calcium acrosom reaction के दोरान prophylactin विदलित हो जाता है calcium की presence में क्योंकि सुकाण में जित्ती भी reactions होती है वो चाहे अक्रोसोम reactions हो या अंडे के अंदर cortical reactions हो penetrations हो सब के अंदर calcium आनों के अशक्तव होती है तो acrosom reaction जब होती है तो calcium की presence में profylactin protein अपने दोनों घटकों में तूट जाता है profylactin अलग हो जाता है G protein अलग हो जाता है यहापर G कारता है globular गोला कर अब यह G actin polymerize होकर F actin में convert हो जाता है यहापर अब कारता है fibrous G कारता है globular G actin है यह monomer है F actin जो है यह polymer है तो monomer actin का polymer actin में conversion होता है और F actin जब बनता है तो इस perforatorium में एक छड के स्मान रशना बन जाती है जिसे acrosomal tentacles या acrosomal road के नाम से जाना जाता है और यह चड के स्मान जो रशना है यह सुई की तरह होती है और अंडी की जिलियों को भेदने में penitrate करने में helpful होती है F actin acts as a pointed needle which is helpful in penitration of sperm into the egg membranes acrosomal जो है यह जाती विश्यस्ट है acrosomal की बाहरी जिली जाती विश्यस्ट नहीं है लेकिन इस membrane का सुकानों की प्लाज्मा जिली में कुछ विश्यस्ट परकार के proteins पाई जाते हैं जिनको anti-fertilizes करते हैं और पहले इनी anti-fertilizes को endrogamon के नाम से जाना जाता था सुकानों की जिलियों में endrogamon अंडे की जिलियों में gynogamon जिनको आजकल fertilizing की नाम से जाना जाता है और acrosome reactions के दोरान calcium, magnesium, sodium potassium, sodium इनकी मात्रा बढ़ जाती है और G-actone का बहुली करण होता है और G-actin, F-actin के अंदर परिवर्टित हो जाता है तो head के अंदर दो मुखे पार्ट होगे एक तो केंद्रक और एक acrosome केंद्रक का मुखे काम होता है आन्वनसिक content को प्रवाइड करना तो प्रवाइड genetic content या तो प्रवाइड haploid set of genome और acrosome का काम होता है S1 को activate करना और अंडे की membranes को dissolve करना अब सुकन का second part यह है middle piece या मद्द्य खंड मद्द्य खंड और head के बीच में एक छोटी सी गर्दन पाई जाती है it is connected to head by a small neck middle piece में दो मुखे रसनाई पाई जाती है एक तो proximal centriol smipper स्तारक आए एक diesel centriol दूरस्तारक आए proximal centriol जो होता है यह केंद्र के नीचे लंवत रूप से उपस्तित है proximal centriol located perpendicular to man axis जबकि दूरस्तारक आए जो होता है यह सुकानू के एक्स में परजेंट होता है लेकिन यहाँ पर केंद्रक और smipper स्तारक काई के भी इसमें 90 degree का अंगल है इसी तरह smipper स्तारक काई और दूरस्तारक काई के भी इसमें 90 degree का अंगल है और proximal centriol ज़स्त के अंदर के नीचे होता है distal centriol proximal centriol के नीचे होता है दोनों centriol की रसना 9 प्लस 2 पर करकी होती है यहाँ पर 9 प्लस 2 जो है यह एक तरह के यह micro filaments होते है और इनको लग-लग terminology के दोरा designate किया जाता है जैसे smippers तरकाई में fibers जो होते है smippers तरकाई में smippers तरकाई में जो fibers है वो gamma fibers के नाम से जाने जाते है दूरस तरकाई में जो परिधी वाले जो no fiber है वो alpha fiber के नाम से जाने जाते है और केंदर में जो दो हैं वो बीटा फाइबर के नाम से जाने जाते हैं इस तरह एक सुरकाणों में 9 एलफा फाइबर, 2 बीटा फाइबर और 11 इसकेंदर गामा फाइबर्स होते हैं इन फाइबर्स में अलग लग तरह के एंजाइम्स पाई जाते हैं जैसे alpha fiber जो है इसके अंदर ATPase enzyme पाए जाता है बीटा fiber में acetylcholine, esterase enzyme पाए जाता है गमा fiber में succynic dehydrogenase, adenosine triphosphatase और espermocene enzymes पाए जाता है अब fertilization जब होता है तो तरकाय का होना बहुत जुरूर है इसका मैन कारण का है कि इसके अंदर ATPase enzyme है अब अले ही चाहिए सुकान के अंदर ATP का molecules present हो लेकिन सुकान को उर्जा तभी मिलेगी जब ATP का वेदलन हो ATP, ADP में convert हो और ATP को ADP में convert करने का काम जो होता है वो ATPase enzyme की द्वारा होता है और ये enzyme दोरों ही तारकाय में पाए जाते है सुमिपस्तारकाय में भी है और दुरस्तारकाय में भी है Middle piece में mitochondria भी उपस्टित होते हैं ये mitochondria दो रूप हों पाए जाते हैं एक तो निवेन कंड के रूप में और individual mitochondria के रूप में निवेन कंड क्या होता है कि अब चूंकि mitochondria है ये एक तरह के semi autonomous organelles हैं इसमें multiplication की capacity पाए जाती है division की capacity पाए जाती है fusion की capacity पाए जाती है तो सुकानुजनन के दोरान mitochondria में लगाता division होता रहता है और हजारों की संख्या में mitochondria बन जाते हैं ये mitochondria आपसमें fuse हो जाते हैं और इनके fusion से mitochondria का एक लंबा ribbon बन जाता है इस ribbon को निवेन कंड बोलता है और ये ribbon जिस तरह अंगुली के चार और आप फिता लेपेट लो उससी तरह ये mitochondria का ribbon मद्य खंड के चार और लिप्टा हुआ रहता है कुछ प्राणियों में mitochondria जो होते हैं वह scattered होते हैं individual form में होते हैं और इनके अंदर fusion नहीं पाए जाता है तो mitochondria individual भी हो सकते हैं और लंबे फीते के रूप में भी हो सकते हैं अब मिडिल पीस का जो last part मिडिल पीस और टेल के बीच का जो joint है वहापर एक ring centriol पाए जाती है इसको जैंसन रिंग भी बोलते हैं कि जैंसन नी इसकी खोश की थी और ये एक तरह की fibrous proteins की बनी होती है इस ring centriol की रसना 9 plus 2 पर करकी नहीं है और इस ring centriol का मुख्य काम क्या होता है कि mitochondria जो होते हैं वो push में विस्थापित नहीं हो यदि ring centriol नहीं हो तो mitochondria push के अंदर विस्थापित हो सकते हैं displace हो सकते हैं तो mitochondria के shifting को displacement को रोकने के लिए ये ring centriol जो है ये पाई जाती है ring centriol का main purpose जो है वो shifting of mitochondria from middle piece to tell the main purpose of ring centriol is to prevent the shifting of mitochondria from middle piece to tell इस middle piece में कोशका दर्वे के एक पतली परत्व पाई जाती है जी से manchet कहते है तो ये एक्जाम की दर्स्थी से बहुत important point है what is manchet manchet is a thin layer of cytoplasm which is present below the sperm plasma membrane and it is called as manchet proximal centriol fertilization के दोरान खुद का contribute करता है क्यों जब निशेचन होगा तो शुकानू का केंदरक अंडे में पर्वेस करता है स्मिपस्तारक का पर्वेस करती है और ये proximal centriol जो होता है ये निशेचन के बाद आगे जो विदलन पर क्रिया होती है उसके अंदर ये participate करता है distal centriol अंडे के बाहर ही रह जाता है और distal centriol है ये अक्चुल ये push का निर्मान करता है तो फ्लेजलम में जो प्राफल जीव मोमेट है फ्लेजलम मोमेट है उसके अंदर इसकी में भूमी का होती है माइटो कॉंडिया ATP प्रोवाइड करता है तो ये middle piece के main structure है या main components है यह मान के चलो main set प्लाजमाजीली के जस्ट नीचे कोस का दर्वे की परत स्मीपस तारकाई दूरस तारकाई माइटो कॉंडिया जो कि इंडिजल भी हो सकते है और निवेन करन के रूप में भी हो सकते है और ring center अब ये जैसे cross section दिखाया अलग लग जगह से ये जैसे head के just नीचे का cross section है ये annulus वाले region से cross section है ये flasal वाले region से cross section है और इन cross section में आपने देखते हैं कि सबसे बार plasma जिली मिलेगी उसके नीचे कोस का दर्वे की परत मिलेगी उसके नीचे gamma fibers मिलेंगे उसके नीचे alpha fibers मिलेंगे उसके नीचे beta fibers मिलेंगे और जो जो head से tail की तरफ जाते है सुकानू जो है वो नुकीला होता जाता है तो सुकानू की जो सरस्षना है वो एक तरह की aerodynamic है और पानी में तैरने के लिए तर्यल माध्य में तैरने के लिए यह उप्यूक्त है स्वीड बढ़ाने के लिए उप्यूक्त है यह फिर एक cross section दिखाया है इसका middle piece का और इसके अंदर परिधी में इन्हों microtuels है center के अंदर दो microtuels है और इनके अलग-अलग इसको अपने alpha fiber, beta fiber, gamma fibers की रुप में इसको पन रिपरजेट किया है तीसा जो पार्ट है सुकानु का यह है पूँच पूँच सुकानु का सबसे लंबा भाग है it is the longest part of the sperm पूँच को दो खंडों में डिवाइट कर सकते हैं एक तो मुख्य खंड principal piece दूसरा अंतिम खंड या end piece principal piece जो है यह पूँच का maximum part बनाता है it constitutes maximum part of the phlegelum और इसकी रसना 9 plus 2 परकार की होती है लेकिन मुख्य खंड में भी दो column बन जाते हैं एक तो anterior column, एक posterior column इन column का निर्मान कैसे होगा कि gamma fibers जो होते हैं gamma fiber जब पीछे की तरफ जाते हैं तो उसमें 2 gamma fiber lateral side में band हो जाते हैं और उनके band होने से middle piece में 2 column बन जाएंगे एक तो अग्रस्तम, एक पस्सिस्तम end piece जो है, यह सुकानू का अंतिम भाग है और इसमें केवल 9 plus 2 परकार का संक्ठन जो होता है वो पाई जाता है, इस फिगर में आप देखुरें सुकानू का यह entire configuration दिखा है इसके अंदर head के अंदर यह nucleus है, nucleus में kendri का है यह बाहर acrosome है, यह middle piece वाला region है इसके अंदर स्मीपर तरकाई, दूरस तरकाई और इस central की चार और यह mitochondria जो है वो present है और जो जो पीछे जाएंगे, उस जो होती है वो nucleus होती जाती है अब है इसमें type of sperm अब सुकानू फ्लेजला के अधार पर दो तरके हो सकते हैं एक तो flagellated sperm, एक non-flagellated sperm flagellated sperm भी दो परकार के हो सकते हैं कुछ सुकानू के अंदर एक कसावी का पाई जाती है कहलाते हैं, कुछ के अंदर दो कसावी का ही पाई जाती है वो biflagellate sperm कहलाते हैं जिस तरह पाईला के अंदर दो तरे के शुकानू मिलते हैं oligopyrin sperm और upyrin sperm बीन पूछ वाले जो शुकानू है यह ascaris में पाई जाते है pro-cambras में पाई जाते है ascaris का जो शुकानू है यह amoeboid परकार का है और इसके अंदर के अंदरक होता है, स्मीपस तारिकाई होता है दूरस तारिकाई इसमें नहीं पाई जाती है इसमें आप देख रहें, अलग-लग परजातियों के शुकानू की जैसे structure है इसमें प्रोगर परकार की होता है सुकानू की जो आकृती है वह जाती वी सिस्ट है और अलग-लग सुकानू के head की जो आकृती है वह अलग-लग परकार की होती है अब क्वेशन है कि सुकान को अनर्जी कहां से मिलती है उपापचे के समद में एनावलिक पार्ट लगवग नगनने से होता है इसमें केटावलिक पार्ट है यह बहु ज़्यादा इंपॉर्टन है और इसमें भी एवाईविय ग्लाइकोलाइसिस होता है क्योंकि सुकान में प्रॉपर ऑक्सिजन सप्लाइज नहीं होने कर सुगर का एवाईविय ग्लाइकोलाइसिस होता है और रैस्पिरेशन के अंदर इसमें जो मुखे जो सबस्टेट होते है वो लेक्टेट होते हैं पाईरवेट होते हैं acetate होते हैं, phospholipides होती है, यह पोशक जो पदार्थ हैं इसमें, energy provider जो है, इनका मुख्य स्रोत या तो सुरुकानू के अंदर ही होता है, या सुरुकानू के बार से होता है, क्योंकि सीमन के अंदर यह पोशक पदार्च होते हैं मौजूद रहते हैं इनका अवसोर्शन होता रहता है और यह अनर्जी प्रोडक्शन में यह पार्टिस्पेट करते हैं जीवन अवदी सामने तया एक सुकानु की लाइप पचास से साथ मिनिट तक होती है लेकिन सुकानु जब रेस्टिंग स्टेज में हो डॉर्मेंट स्टेज में हो और कुछ प्राणियों के फिमेल बॉड़ी में प्रवेश करने के बाद में सुकानु कई महिनों कई वर्सों तक जिन्दा रह सकते हैं जैसे हनीवी के अंदर यदि हनीवी की फिमेल बॉड़ी में स्पर्म परवेश कर गए तो वहां पर यह कई महिनों तक जिन्दा रह सकते हैं इस पर कई घटना चमगादण में पाई जाती है और कॉल्ड इस्टोरेज में जहां पर क्राय प्रीजर किस में इनको यूज किया जाता है जनरली जो लाइफस्पान है सुकान की वह पचास से साट मिनेट तक होती है फिमेल बॉड़ी में प्रवेश करने बाद में इसके लाइफ जो होते हैं वह बढ़ जाती है और हनीवी और चमगादण में तो यह सुकानों फिमेल बॉड़ी में इसको 10-20 साल तक आप प्रीजर रख सकतें हो सुरक्षित रख सकते हो कि हैं अब एक क्या आजक़ जोuestas सलाई है कि सुकान में वह इसके प्रोटीन कैमेस्टिय पर Hertz के लिए घूण यह यह वह इक तरदे हैं और अभी तक जो आप ने लिए क। आपने देखा कि कि शोकान के हर पार्ट में कोई नंगों झाइम्स कोईज्य प्रोटिय likelihood प्रोटियन्स फर्जंट है तो आज को यह बहुत डिस्कवरी हो गई है और कई तरह कि इसमें PhD आवार्ट हो गई है केवल शुकाण पाई जामने लिए प्रोटिन की स्टेडी के लिए इस फिगर में आप देख रहे हो यह इसमें ज्यादा में डिटेल में नहीं जाएंगा क्योंकि यह छे पाई प्रोटिन का यह डिटेल का यह डियाग्राम है और उस समध की चर्चा मैं यहां पर मैं नहीं करूँ अए लेकिन इस फिगर में यह एंजाइम क्यों प्रोटिन के लिए जासे एंडर कौन से ने होते हैं और एक प्रकासे टीपिकल टास्क है यहां पर मैं इसकी मैं चर्चा नहीं करूँगा यह कंपूर्ट्राइज अइनिमेशन है सुकानु की सरसना की शौट में यह मैं आपसे शेयर करूँगा यह computer animation दिखाई है, इसके अंदर सुकानु यह जो है moment कर रहे हैं, यह सुकानु का head है, यह middle piece है, यह इसके अंदर पूँछ है, उसमें नीरंतर तरंगीत कती होती रहती है, undulating moment जो है, वो होती रहती है, head के अंदर यह सबसे आग एक्रोशॉम, इसके पीछ है यह केंदर रख, middle piece में यह समीपस तरकाई, यह दूरस तरकाई, और इसके चारों यह mitochondria जो है, वो है condylit रूप में, spiral रूप में यह लिप्टे हुए है, यह इसके पूश का पार्ट है, और पूश में यह दर अंडूलेटिंग मॉमेट होती रहती है, इस अंडूलेटिंग मॉमेट के कारण, सुकार्ण जो हता है, वो तैर के आगे चलता रहता है, क्योंकि fertilization हमेशा तरल माद्यम में होता है, बोड़ी के बार भी यह दी fertilization हो रहा है, तो उसमें भी fluid medium क्या होशकता होती है, और female body के अंदर भी यह दी fertilization हो रहा है, तो उसके अंदर भी fluid medium क्या होशकता होती है, और fluid medium में सुकार्ण के अंदर यह animation होता है, यह एक computerized figure है अंदर शुकानु का हैड ये मेडिल पीस ये टैल ये एक वीडियो लिंक है जिसमें शुकानु के एनिमेशन आप इंटरनेट यदि बैक्राउंड में चल रहा हो तो इसको ज़स्ट क्लिक करते हैं ये स्लाइड जो है वो चालू हो जाती है ये एक बहुत ही संक्षेप में मैंने आपको समझाने ही कौसिस की है एक बार मैं पूने ब्रीफ में थोड़ा डिसकस कर दूँ शुकानु की इस रसना तीन भागों डिवाइट होती है हैड बिडिल पीस और टैल हैड के अंदर दो मुख्य रसना है एक्रोशों और नुक्लिय बिडिल पीस के अदर दो तर्यकाय मिलते हैं प्रॉक्सिबल संट्यूल और डिश्टल संट्यूल इसके लाव इसमें माई्ट कॉंड्रिय पाए जाते हैं फर्त्लायसं के समेग के अंदर प्रीविस करता है , लेकिन दूर तर्यक के प्रीविस नहीं करता है WITH जो होते हैं यह प्लेजलर मॉमेट प्रोवाइट करना तरंगी जिली प्रोवाइट करना और फर्टलेशन किसमें शुकान को अंडे तक मोचाना यह यह अप्रोक्सिमेशन जो होता है वो उसके अंदर टैल का बहुत बड़ा रॉल है आपने वेक्षान यह बहुत द्यान से सुना उसके लिए मैं में तरब से डिपार्टमेंट की तरब से लोया कॉलेज की तरब से मैं आपको धरनेवाद देता हूँ आपको किसी परकार की कोई समस्या हो कोई क्वेरी हो कोई क्वेशन्स हो आप दूर भास पे इमेल के द्वारा वाट्सअप नंबर प्याप अपने प्रॉब्लम है वो सेर कर सकते इन सब ही को सौल किया जाएगा thank you very much have a good day have a great day thank you very much